हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CSECiRcle. तो हम लोगों ने कल Vision IAS 2021 test series का टेस्ट नंबर ट्वेंटी का फर्स्ट पार्ट आ गया था, जिसमें हम लोगों ने 25 क्वेश्चन सॉल्व किए थे। ठीक है, आज ये सेकेंड पार्ट है, तो इसका इसमें भी हम लोग 25 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो ऐसे करके आज तीन हमारे हो जाएंगे, आज दो पार्ट आएंगे आपको। ठीक है, क्योंकि मैंने कहा था ना कि डेली मतलब करवाऊंगा मैं पचास क्वेश्चन हूँ, लेकिन मैं आंखों की वजह से मैं थोड़ा मतलब टाइम कम कर रहा हूँ कि पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन के फॉर्म में सुबह शाम कर लूँगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, बाकी आपको पूरा का पूरा ये मिलता रहेगा। तो ये है हमारा। ठीक है, तो इसमें पच्चीस क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे हम। आगे देखते हैं पच्चीस के कि मतलब क्या क्वेश्चन है। और आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था यार, आप लोग आंसर नहीं देते हैं। और दूसरी बात, आप लोग ना लाइक करने में बहुत कंजूसी करते हैं यार, लाइक वाइक कर दिया करो यार। और लाइक का देखो मुझे कोई पैसा वैसा नहीं मिलता, कुछ भी नहीं मिलता है, तो आप लोग भी जानते हैं। ठीक है, तो लाइक कर दिया करो यार, थोड़ा सा मतलब मोटिवेशन बना रहता है, पता चलता है कि आप लोग मतलब क्या कर रहे हैं। ठीक है, तो इसके लिए आप थोड़ा सा ध्यान रखिए। तो हमारा ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन नंबर है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों से मैंने पूछा था, लेकिन किसी ने भी जवाब नहीं दिया है, तो इससे पता चलता है आपकी आप लोग कितना सीरियस हैं। ठीक है, तो थोड़ा सा यार आंसर को सर्च कर लिया करो, एक क्वेश्चन का आंसर देने में क्या बुराई है बताइए आप लोग। ठीक है, और रही वीडियो की क्वालिटी की दिक्कत आ रही थी, तो देखो इसकी क्वालिटी आप जाके मतलब यूट्यूब चैनल में जो क्वालिटी बढ़ाने का होता है तो चार सौ अस्सी पे देखना। ठीक है, चार सौ अस्सी पे देखना क्वालिटी ऐड करके, तो वो बहुत अच्छी क्वालिटी दिखाएगा। ठीक है, मेरे वीडियो में कोई दिक्कत नहीं, आप फ़ोन से मतलब यूट्यूब की सेटिंग में जाके जो ऊपर थ्री डॉट्स दिए रहते हैं तो उससे सेटिंग कर लीजिएगा। ठीक है, तो उससे आपको क्लियर वीडियो मिलेगा। और आवाज़ वाज़ में अगर कोई दिक्कत आ रही हो तो आप बता सकते हैं। ठीक है, तो इसमें ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, इसमें कहा गया है कि विश्व के वेव कार्यक्रम के बारे में बताना था कि कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही है। ठीक है, तो इसका फर्स्ट है कि इसका उद्देश्य महा जो हिंद महासागर में सुनामी चेतावनी प्रणाली को स्थापित करना है। सेकंड है कि यह ज्वारीय ऊर्जा में प्रायोगिक अनुसंधान के लिए वित्त उपलब्ध कराता है। ठीक है, सेकंड सी ऑप्शन है हमारा। थर्ड की इसका उद्देश्य पारिस्थितिक तंत्र सेवाओं के धन संपत्ति लेखन और मूल्यांकन के माध्यम से साधारण विकास को बढ़ावा देना है। ठीक है, और डी है कि यह क्वांटम भौतिकी में उन्नत अनुसंधान के लिए वित्त उपलब्ध कराता है। तो देखो अगर ये वेव कार्यक्रम की बात करें जो वर्ल्ड बैंक का है, तो ये इसमें देखो ये सी ऑप्शन सही है, क्योंकि इसका उद्देश्य पारिस्थितिकी तंत्र सेवाओं के धन संपत्ति लेखांकन मूल्यांकन के माध्यम से साधारण विकास को बढ़ावा देने के लिए ये मतलब चलाया जा रहा है वर्ल्ड बैंक के द्वारा, ठीक है। और ये वेव का मतलब अगर बात करें तो इसको फंड कहाँ से मिल रहा है, तो ये यूरोपियन ये जो यूरोपियन कमीशन है ये फंड कर रहा है, और यूरोपीय अदर कंट्री जो है, ठीक है, वो भी इसे फंडेड कर रही हैं, उसकी सहायता से ये चलाया जा रहा है। और इसको जो वेव कार्यक्रम को अगर बात करें कि इसकी फुल फॉर्म क्या है, कि मतलब क्यों ये मतलब क्या है क्या इसका फुल फॉर्म, तो देखो इसका wealth accounting and valuation of the ecosystem services है, ठीक है। तो ये वेव का फुल फॉर्म है, तो इसीलिए ये चलाया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 27। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक पृथ्वी की घूर्णन गति को प्रभावित कर सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट है कि ज्वार भाटा है, सेकंड है मध्य समुद्री तल है, और ये पवन प्रतिरूप है। तो देखो अगर पृथ्वी के घूर्णन की बात करें तो ज्वार भाटा आता है, इससे भी दिन जो मतलब पृथ्वी की जो घूर्णन गति में है धीरे या तेज होती है, ठीक है। तो इसमें भी मतलब दिन में ये समस्या आती है, उस पर घूर्णन पे मतलब प्रभाव पड़ता है। साथ ही साथ जो मध्य समुद्री तल के रूप में भी और ये पवन ऊर्जा, तीनों के माध्यम से ये पृथ्वी के घूर्णन में ये किसी न किसी रूप में बाधा डालते हैं, ठीक है। तो हमारा ये डी ऑप्शन सही हो गया, तीनों के तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, ठीक है। नेक्स्ट है 28। तो इसमें कहा गया है कि आर्द्र भूमियों पर रामसर कन्वेंशन के संदर्भ में भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में मतलब किन राज्यों में कोई भी रामसर कन्वेंशन नहीं है। तो रामसर कन्वेंशन नहीं है, इसके बारे में बताना है। तो फर्स्ट है कि बिहार है, कर्नाटक है, त्रिपुरा है, अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है। तो देखो बिहार में तो आपको मिलेगी ये रामसर कन्वेंशन, ठीक है, और त्रिपुरा में भी मिलेगी, त्रिपुरा में रुद्र सागर है और बिहार में कांवरताल जो है, ठीक है, रामसर कन्वेंशन है। लेकिन कर्नाटक और ये जो आपको देखने को मिलेगा कर्नाटक और अरुणाचल प्रदेश, इन दोनों में आपको कोई भी रामसर कन्वेंशन नहीं मिलेगी। तो ये हमारा 2 और 4 स्टेटमेंट इसका सही हो गया, तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही है, ठीक है। और रामसर कन्वेंशन का पूरा डिटेल में बताया था, तो आप लोगों को अब आंसर बताना है, ध्यान लगा के आप लोग पढ़ा कीजिए, सुना कीजिए, ठीक है। तो उससे आप लोग जब आंसर बीच बीच में देते रहेंगे तो एक एक्टिव मोड रहता है हमारा, पैसिव मोड में हम नहीं जाते हैं, तो उसको जो आंसर दीजिए आप लोग, ठीक है। तो आपको बताना है रामसर रामसर कन्वेंशन कब बनी थी, कहाँ बनी थी, और इस समय प्रेजेंट टाइम में इंडिया के कितनी साइट रामसर कन्वेंशन में लिस्टेड है, ठीक है। तो ये तीन क्वेश्चन आप लोगों को बताना है। नेक्स्ट है हमारा 29। तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि जैव रासायनिक ऑक्सीजन मांग यानी बीओडी ऑक्सी श्वसन में जैव अपघटनीय पदार्थों के अपघटन के लिए सूक्ष्म जीवों के द्वारा ऑक्सी सूक्ष्म जीवों के द्वारा आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा का मापन करती है। सेकेंड है कि यह रासायनिक ऑक्सीजन मांग जो होती है यानी सीओडी, तो सीओडी अपशिष्ट जल में उपस्थित जैव अपघटनीय और गैर जैव अपघटनीय दोनों प्रदूषकों का मापन करती है, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट हमारे सही है, क्योंकि जो ये सीओडी होती है वो जैव अपघटनीय और अज जो गैर अपघटनीय दोनों प्रदूषकों का मापन करती है। लेकिन जो सीओडी होती है ये जो ऑक्सी शोषण में जैव अपघटनीय पदार्थों के अपघटन के लिए सूक्ष्म जीवों द्वारा आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा का मापन करती है, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो हमारा जो इसका ऑप्शन सी वाला सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी, ठीक है। तो इसमें आयल जयपुर जो आयल जयपर और आइलीवोरस एस प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी के बारे में बात करना है कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि दोनों विषैले प्रदूषकों को समाप्त करने के लिए जैव सजीवों का उपयोग करने वाली जैव उपचारक तकनीकी हैं, ठीक है। और सेकेंड है कि दोनों स्वस्थानीय तकनीकी हैं जिसके लिए किसी स्थल से विशाल मात्रा में संदूषित अपशिष्ट स्थानांतरित करने की आवश्यकता नहीं होती है। तो देखो दोनों स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि ये मतलब आयल जयपुर आयल जयपर और आइलीओरस एस जो होता है ये, ये मतलब होते हैं, ये मतलब सूक्ष्म बैक्टीरियाज होते हैं, ठीक है। तो जैसे क्रूड ऑयल है, क्रूड ऑयल जैसे समुद्र में लीकेज हो जाती है, बहुत सारा बह जाता है, या कोई झील या मतलब नहर में बह जाता है, जिसके थ्रू मतलब ये जहाज़ों के थ्रू क्रूड ऑयल आता है। तो वहाँ पे क्या होता है कि आयल जयपर वाले ये बैक्टीरिया छोड़ दिए जाते हैं। तो ये क्या करते हैं, जो वहाँ का जो क्रूड ऑयल होता है उसको ये पानी में बदल देते हैं, ठीक है। ऐसे ही आइलीओरस जो टेक्नोलॉजी है ये भी करते हैं। तो ये मतलब चाहे क्रूड ऑयल हो या हाइड्रोकार्बन्स हो, तो उनको खाकर उसको मतलब संतुलित कर देते हैं, तो इसीलिए ये जाने जाते हैं। तो ये दोनों हमारे स्टेटमेंट सही हैं, तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा भारतीय भूगोल के बारे में बताना है कि गिर, सिंधी, साहिवाल और थारपारकर है, तो ये मतलब क्या चीज़ है, ठीक है। तो ए ऑप्शन है कि भारतीय मवेशियों की नस्लें हैं, सेकेंड है कि भारतीय मरुस्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र की जनजातियां हैं, ठीक है। सी है कि संकटापन्न जो प्रजातियों के संरक्षण क्षेत्र हैं और झूम खेती की पद्धतियां हैं, ठीक है। तो अगर ये गिर, सिंधी और साहिवाल थारपर थारपारकर की बात करें तो ये भारतीय मवेशी नस्लें हैं, ये मतलब गाय की जो गाय की नस्लें होती हैं उसी में ये गिर, थारपारकर और साहिवाल ये मतलब सिंधी, ये चारों ये गाय की प्रजातियां हैं, ठीक है। मवेशी यानी पशुओं की, पशुओं में जो गाय होती हैं उनकी नस्लें होती हैं। और ये नस्लें जो होती हैं ये दुधारू नस्लें हैं, इसमें दुकाजी होती हैं और दुधारू होती हैं, तो इसमें दुधारू ये नस्लें होती हैं कि दूध देने वाली गाय की नस्लें हैं, ठीक है, और ये देसी नस्लें हैं। तो उसी के बारे में बात की जा रही है। ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि एक्चुअली अभी पशु जनगणना देखने को मिली थी। तो देखो कोई ना कोई क्वेश्चन किसी न किसी रिलेटेड ही आता है, जिसमें भी चाहे upsc पूछे, चाहे ये जो Vision बना रहे हैं टेस्ट सीरीज, तो ये लोग क्या करते हैं करंट का मुद्दा ना पूछ के उसके बैकग्राउंड में जाकर कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन पूछ लेते हैं, ठीक है। तो ये सारी की सारी जो आपको देखने को मिलती हैं, तो इसी जो अभी 2020 का जो पेपर हुआ था upsc का, तो उसमें ऐसे ही क्वेश्चन पूछे गए थे। तो इसीलिए ऐसी तैयारी हमारी होनी चाहिए कि जो करंट का मुद्दा है उसके बैकग्राउंड में जाके इन्फॉर्मेशन हमको पता होनी चाहिए, तभी हम चीज़ों को सॉल्व कर पाएंगे। अब अगर जो आपको पता ना हो, मैं थोड़ा सा एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से हूँ तो मुझे पता है ये मतलब इसकी नस्लें हैं, वरना तो किसी को पता भी नहीं होगा ये है क्या एक्चुअली में, ठीक है। तो इस चीज़ों को आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा 32। तो इसमें कहा गया है कि झील के प्रभाव से हिमपात की परिघटना के बारे में बताना है कि कौन सा हमारा स्टेटमेंट इसमें सही है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि यह झील के अपेक्षाकृत गर्म जल के ऊपर गतिमान ठंडी वायु के कारण होने वाला हिमपात है, ठीक है। और सेकेंड है कि यह सामान्यतया उत्तरी अमेरिका के महान झील के क्षेत्र में देखा जाता है। तो देखो जो ये महान झील के क्षेत्र में जो बता रहे हैं, तो ये तो हमारा स्टेटमेंट सही है। जो ये मतलब जो पांच झीलें हैं, इरी है, कैस्पियन है, ठीक है, और ये ह्यूरोन है, तो ये सारी झीलें जो होती वहाँ पे ये मतलब परिघटना देखने को मिलती है, ठीक है। और ये यहाँ ही नहीं, अदर जो मतलब झीलें होती हैं वहाँ भी, जैसे मतलब ये एड्रियाटिक सागर है, बाल्टिक सी है, कैस्पियन सागर है, ब्लैक सी है, तो इनमें भी ये चीज़ें देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो इसमें होता क्या है कि ये जो झील होती है उसमें जो कोल्ड वायु होती है, ठीक है, जब कोल्ड वायु जब झील पे झील के ऊपर से गुजरती है तो वो गर्म हो जाती है, गर्म होती है तो ये ऊपर उठती है, ऊपर उठने के बाद क्या होता है, जैसे ये झील है, ठीक है, और झील पे ये ठंडी वायु आई, ठंडी वायु आकर ये गर्म हुई, गर्म होगी तो ऊपर उठेगी, ऊपर उठेगी तो ये बादलों का निर्माण होगा, और ये बादल जाकर थोड़ी दूरी पर ये बर्फ़बारी कर देते हैं, ठीक है, हिमपात कर देते हैं, ठीक है। तो उसी के बारे में बात की जा रही है। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो हमारा अस्सी वाला ऑप्शन ये सही है, इसका दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं। नेक्स्ट है हमारा 33। तो इसमें कहा गया है कि संसद आदर्श ग्राम योजना के बारे में बताना है कि कौन सा हमारा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि संसद आदर्श ग्राम के रूप में विकसित किए जाने के लिए अपने निर्वाचन क्षेत्र से किसी भी ग्राम पंचायत का चयन किया जा सकता है। सेकेंड है कि इसका इस योजना का वित्त पोषण भारत की संचित निधि द्वारा कराया जाता है। और थर्ड है कि पंचायती राज मंत्रालय इस योजना का समन्वय, निगरानी और करने वाला एक नोडल एजेंसी है। तो देखो ये पंचायती राज के अंतर्गत नहीं आता है, ये आपको देखने को मिलेगा जो ये कराया जाता है तो ये कराया जाता है तुम्हारा जो ग्राम विकास मंत्रालय होता है, ठीक है, उसी के अंतर्गत कराया जाता है। तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट। और वित्त पोषण की बात करें तो इसका जो वित्त पोषण होता है इसके लिए संचित निधि से इसका वित्त पोषण नहीं होता है और ना ही इसके लिए कोई मतलब आ, कोई अदर बॉडी बनाई गई है। लेकिन इसका विभिन्न मतलब आ, विभिन्न जो योजनाएं हैं या मतलब आ, कह सकते हैं आयोग हैं तो उनसे ये कट के आता है, उन्हीं के आधार पे इसमें आता है। तो ग्राम संसद योजना के अंतर्गत इसमें देखो ग्राम सड़क योजना है, इससे इसमें आता है, ठीक है, इसे फंड किया जाता है। और एमपी लैड योजना है, मनरेगा है, C S R C S R fund होता है उसके द्वारा आता है। केंद्र राज्य वित्त आयोग जो होता है, ठीक है, उसके द्वारा इसको फंड मिलता है, ठीक है। तो इसके लिए कोई एक एंटिटी बॉडी नहीं है जिसके थ्रू इसको मिलता है, ठीक है। तो ये भी हमारा गलत हो गया। अगर अब फर्स्ट की बात करें तो आदर्श ग्राम योजना को आ, के लिए आ, अपने निर्वाचन क्षेत्र में किसी भी ग्राम को आप चूज़ नहीं कर सकते। उसमें होती हैं दो कंडीशन। उसमें एक कंडीशन होती है अपना गांव और अपनी पत्नी का गांव छोड़कर किसी भी मैदानी क्षेत्र का गांव या पहाड़ी क्षेत्र के गांव को चयन कर सकते हैं। लेकिन मैदानी क्षेत्र में कंडीशन ये रहती है कि तीन हज़ार से पाँच हज़ार जनसंख्या हो, ठीक है। और पहाड़ी क्षेत्र जो होता है उससे आपको जनसंख्या एक हज़ार से तीन हज़ार के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा, ये भी हमारा स्टेटमेंट गलत हो गया। और बात रही तो ये जो हमारा तीनों का तीनों स्टेटमेंट हमारा गलत हो गया, तो कोई भी स्टेटमेंट इसमें सही नहीं है, तो हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो गया। और ये संसद आदर्श ग्राम योजना जो 2019 में पूरी होनी थी, ठीक है, 14 में चलाई गई थी और 19 में 5 साल के लिए थी, ठीक है। तो उसमें ये तीन तीन गांव आदर्श करने थे इसमें, लेकिन अभी इसको बढ़ा दिया गया है 2024 तक, ठीक, 2024 तक बढ़ा दिया गया है। तो इसमें 5 आदर्श गांव बनाने हैं, ठीक है, प्रत्येक सांसद को, तो उसी के लिए ये न्यूज में थी, तो ये इसलिए है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 34। तो इसमें कहा गया है कि पश्चिम के भारत, पश्चिम के साथ भारत के संबंध के संदर्भ में प्रायः सुर्खियों में रहने वाला नीम अभियान क्या है। तो नीम अभियान किससे संबंधित है? तो फर्स्ट है कि यह भारत को हरा भरा बनाने के लिए भारत और पश्चिमी देशों के मध्य सहयोग है। सेकंड है कि तृतीय विश्व की देशज प्रणालियाँ, तृतीय विश्व की देशज ज्ञान प्रणालियाँ और संसाधनों के पश्चिमी देशों द्वारा चोरी किए जाने वाले रक्षा करने के लिए विश्व भर में समर्थन जुटाने की पहल है। सेकेंड है कि भारत में पश्चिमी भारत में पश्चिम से गैर नीम लेपित यूरिया के आयात पर प्रतिबंध लगाना है। और डी है कि भारत में पारंपरिक चिकित्सा पद्धतियों का प्रचार करना है, ठीक है। तो अगर इसमें बात करें तो देखो इसमें अगर बात की जा रही है तो ये हमारा बी वाला ऑप्शन सही है, क्योंकि तृतीय विश्व के देशज ज्ञान प्रणालियों और संसाधनों कि पश्चिम देशों द्वारा चोरी किए जाने से जो हमारे रक्षा करने के लिए विश्व भर में समर्थन जुटाने की पहल है। क्योंकि एक्चुअली क्या था कि जो ये नीम था, नीम का पेटेंट जो ले रखा था एक यूरोपीय कंपनी ने, ठीक है, यूरोपीय पेटेंट कार्यालय में यूरोपीय कंपनी थी एक W R Grace and company, ठीक है, इसने नीम के नाम पर पेटेंट रख, ले रखा था। लेकिन ये नीम का पेटेंट जो कि भारत का था, तो इसको इन्होंने मतलब चैलेंज किया, तो ये भारत के पक्ष में अभी इसका जजमेंट आया है, तो ये सारे पेटेंट हटा दिए गए हैं और फैसला जो है, जो जजमेंट आया था वो भारत के पक्ष में आया था, ठीक है, तो इसीलिए ये न्यूज़ में था। नेक्स्ट है थर्टी फाइव, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। तो संकेतक हैं और परिभाषा दी हुई है। तो बौनापन है तो कद के अनुसार कम वजन, क्षयकारी है आयु के अनुसार कम वजन, और अल्पकारी है आयु के अनुसार कम वजन, ठीक है। तो देखो अगर बात की जाए तो अल्पकारी, अल्पकारी ये होता है मतलब जो अंडर वेट होता है, ठीक है, अंडर वेट की बात की जा रही है तो आयु के अनुसार कम वेट, तो, तो ये तो हमारा सही है कि आयु के अनुसार कम वेट होता है। लेकिन अगर क्षयकारी की बात करें मतलब जो वेस्टिंग होते हैं, ठीक है, तो वेस्टिंग में क्या होता है कि जो ऊंचाई के अनुसार वजन कम होता है, ठीक है, तो ये हमारा गलत है, ऊंचाई के अनुसार वन कम वजन होता है। सेकेंड फर्स्ट वाला है कि हमारा कद के अनुसार वजन कम, तो नहीं, इसमें कद के अनुसार नहीं, इसमें जो आयु के अनुसार कद कम होता है, ठीक है। तो ये हमारे दोनों जो स्टेटमेंट गलत हैं, फर्स्ट एंड सेकेंड, लेकिन थर्ड वाला स्टेटमेंट हमारा सही है, तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा थर्टी सिक्स, तो इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से किनका जैव संकेतक के रूप में उपयोग किया जा सकता है। तो पौधों का, जंतुओं का, सूक्ष्म जीवों का, तो देखो तीनों का हम यूज कर सकते हैं जो जैव संकेतक के रूप में होती है, क्योंकि कुछ पौधे होते हैं जो प्रदूषण की स्थिति में वहाँ वृद्धि नहीं कर पाते हैं, और जो जंतु होते हैं ये भी मतलब वहाँ उसमें उनकी मृत्यु होने लगती है उनके पारितंत्र में, और जो सूक्ष्म जीव होते हैं जैसे लाइकेन वगैरह, ठीक है, तो ये भी वहाँ मतलब अगर जो पोल्यूशन होता है तो वो समाप्त होने लगते हैं, ठीक है। तो तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तीनों का तीनों प्रयोग हम कर सकते हैं इनका, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, तो इसमें कहा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय अभिसमय के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि अभिसमय और उद्देश्य दिए हुए हैं, तो स्टॉकहोम अभिसमय की बात की जा रही है, तो इसका उद्देश्य दीर्घ स्थायी जैविक प्रदूषकों यानी जो जैविक प्रदूषक हैं पीओपी, पीओपी के प्रभावों से मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण की रक्षा करना है, ठीक है। सेकेंड है कि बेसल अभिसमय, तो इसका उद्देश्य राष्ट्रों के बीच रेडियोधर्मी अपशिष्ट के अपशिष्ट पर प्रतिबंध लगाना है, ठीक है।
और अगर बात करें तो इसमें रॉटरडम अभिसमय की बात करें तो इसका उद्देश्य खतरनाक रसायनों के आयात के संबंध में साझा उत्तरदायित्व को बढ़ावा देना है। तो देखो रॉटरडम जो कन्वेंशन है तो इसका उद्देश्य तो हमारा सही है स्टेटमेंट, क्योंकि इसका उद्देश्य खतरनाक रसायनों के आयात के संबंध में साझा उत्तरदायित्व को बढ़ावा देना है, ठीक है। लेकिन जो बेसल कन्वेंशन था तो बेसल कन्वेंशन में रेडियोधर्मी अपशिष्ट पदार्थों के प्रतिबंध की बात नहीं की गई है, ठीक है। बेसल कन्वेंशन में था कि मतलब इसको कम करना है जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, ठीक है, जो हमारे अपशिष्ट पदार्थ होते हैं जो दो राष्ट्रों के बीच हानिकारक जो अपशिष्टों को कम करना, ना कि प्रतिबंधित करना, ठीक है। तो ये हमारा गलत स्टेटमेंट है। और फर्स्ट वाला भी हमारा सही है, क्योंकि जो इसमें कहा जा रहा है तो फर्स्ट वाला जो स्टॉकहोम कन्वेंशन है तो इसमें जो कहा गया है कि इसका उद्देश्य दीर्घकालिक पीओपीज के प्रभावों को स्वस्थ प्रभावों के मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण की रक्षा के लिए है, ठीक है। तो ये फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट सही है, लेकिन ये सेकंड वाला हमारा गलत हो गया इसमें, तो हमारा सही हो गया एक और तीन, तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्टी एट, इसमें कहा गया कि भारत में वन्य जीव सुरक्षा के लिए बनाए गए निम्नलिखित प्राधिकरणों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण है, सेकेंड है कि केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण है, थर्ड है कि राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड है और राज्य वन्य जीव बोर्ड है, राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण है। तो इसमें बताना है कि किन प्राधिकरणों को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत निर्मित किया गया है, ठीक है। तो इसमें देखो राष्ट्रीय बाघ जो संरक्षण अधिनियम है उन्नीस सौ बहत्तर में इस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। ये भी मतलब ये वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत है। चिड़ियाघर प्राधिकरण और राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड, राज्य वन्य जीव बोर्ड और जैव विविधता प्राधिकरण, इसको दो हज़ार तीन में बनाया गया था, ठीक है। तो ये सारे के सारे स्टेटमेंट, ये सारे के सारे प्राधिकरण जो बनाए गए हैं और बोर्ड बनाए गए हैं, ये आपको वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत ही बनाए गए हैं, ठीक है। तो हमारा ये डी ऑप्शन, नहीं नहीं नहीं, ओ सॉरी, सारे नहीं, सॉरी सॉरी, नहीं नहीं नहीं, ये जो सॉरी सॉरी ये वाला जो हमारा राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण है, ठीक है, तो ये बनाया गया था तुम्हारा जैव विविधता एक्ट आया था दो हज़ार दो का, ठीक है, एक्ट आया था दो हज़ार दो का, उसके अंतर्गत बनाया गया था। सॉरी ध्यान नहीं दिया मैंने, फ्लो फ्लो में हो गया, ठीक है। तो ये हमारा इसके अंतर्गत नहीं बनाया गया है और चारों ये बनाए गए हैं, तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसका सही है, ठीक है।
नेक्स्ट है थर्टी नाइन, तो इसमें T X two twenty twenty two तक विश्व में जंगली बाघों की संख्या को दोगुना करने हेतु वैश्विक प्रतिबद्ध है, मतलब वैश्विक प्रतिबद्धता है। इस संदर्भ में बताना है टी एक्स टू से संबंधित निम्नलिखित पर विचार कीजिए कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि यह लक्ष्य the convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora यानी साइट्स द्वारा निर्धारित किया गया है, ठीक है। और इस कार्यक्रम के एक भाग के रूप में नेपाल अपने बाघों की संख्या को दोगुना करने वाला प्रथम देश बना है। तो देखो ये तो हमारा स्टेटमेंट सही है क्योंकि जो नेपाल है ये प्रथम देश बना है अपनी बाघों की संख्या दोगुना करने वाला, ठीक है। लेकिन जो कहा गया है कि इसको निर्धारित किया जाता है साइट्स के द्वारा, तो ये गलत स्टेटमेंट है, ये साइट्स के द्वारा इसको निर्धारित नहीं किया जाता है। अगर इसकी बात करें तो इसमें देखो क्या होता है कि जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है, ठीक है, वर्ल्ड लाइफ फंड है और यूएनडीपी है, आईयूसीएन है और ग्लोबल टाइगर फोर्स है, ठीक है। इसके द्वारा इसको मतलब निर्धारित किया जाता है। और इसे जो ये मतलब टी एक्स टू है ट्वेंटी ट्वेंटी टू, तो इसे बनाया गया था सेंट पीटर्सबर्ग में दो हज़ार दस में रसिया में, ठीक है। तो इसको ये मतलब है क्या एक्चुअली में टी एक्स टू, तो टी एक्स टू एक मतलब पुरस्कार है जो अभी अभी दिया गया है पीलीभीत टाइगर रिजर्व को, जो यूपी में है। अंतर्राष्ट्रीय जो फर्स्ट मतलब पहला ये मतलब टी एक्स फर्स्ट पुरस्कार दिया गया है कि मतलब उन्होंने बाघों की आबादी को मतलब बढ़ाया है, ठीक है, बहुत तेज़ी से वहाँ ग्रो किया है, तो इसीलिए ये पहला पुरस्कार दिया गया है। तो ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है और ऐसे क्वेश्चन टी एक्स टू पूछ लेंगे कि ये क्या है, ठीक है, तो इसको आप लोगों को याद रखना है। तो हमारा जो सेकेंड स्टेटमेंट है इसका सही है, फर्स्ट वाला हमारा गलत हो गया, तो हमारा जो है बी वाला ऑप्शन इसका सही है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फोर्टी, तो इसमें कहा गया कि जेट धाराओं के बारे में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है। तो फर्स्ट है कि जेट धाराएं शीत ऋतु के दौरान उत्तरी और दक्षिणी दोनों गोलार्धों में अधिक प्रबल होती हैं और जेट धाराओं की गति उसके केंद्रीय कोर से बाहरी सीमा की ओर धीरे धीरे बढ़ती हैं और जेट धाराएं सूर्य के आभासी अक्षांशीय संचालन के साथ प्रवाहित होती हैं। तो देखो ये तो स्टेटमेंट सही है क्योंकि ये सूर्य का अनुसरण करती हैं, ठीक है, जेट धाराएं जो होती हैं, तो ये हमारा सही है। और लेकिन फर्स्ट वाला ये सेकंड वाला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये ये बाहर से केंद्र की ओर ज़्यादा प्रबल होती हैं, ठीक है, ना कि बाहर की ओर, तो ये गलत हो गया हमारा। और ये फर्स्ट वाला भी चाहिए क्योंकि जेट धाराएं जो शीत ऋतु के दौरान उत्तरी और दक्षिणी दोनों गोलार्धों में अधिक प्रबल हो जाती हैं, तो ऑब्वियसली ये तो कॉमन चीज़ है, ये तो आप लोगों को पता होगा, ज्योग्राफी में बहुत बार पढ़ चुके होंगे, ठीक है। तो हमारा एक और तीन स्टेटमेंट सही है, सेकेंड वाला इसमें गलत है, ठीक है। नेक्स्ट है फोर्टी वन, तो इसमें कहा गया कि कभी कभी सुर्खियों में रहने वाला data free flow with the trust डी एफ एफ टी के बारे में बताना है। तो ये क्या है? तो ओसो ओसाका घोषणा है, ब्राज़ील घोषणा है, मॉन्ट्रियल घोषणा है या स्टॉकहोम घोषणा है, ठीक है। तो इसका देखो ए वाला ऑप्शन सही है, ये ओसाका घोषणा के नाम से जाना जाता है। इसमें होता है क्या है कि जो इलेक्ट्रॉनिक डाटा होता है, ठीक है, जो सूचनाएं होती हैं उनको जो भंडारण करने के संबंध में उसका उसमें हस्तांतरण, नवोन्मेषण, उत्पादन के बारे में ये बात की जा रही है कि डेटा को जो किसी भी विदेशी सर्वर से फ्री फ्लो किया जाए, ठीक है, उसको कोई भी ट्रैक कर सकता है। तो ये जापान की जी जो ओसाका जो है जापान में, ठीक, उसी के द्वारा किया गया था। लेकिन भारत इसके पक्ष में नहीं था। कहा था कि किसी कोई भी डाटा हो, किसी के भी देश का डाटा हो, जो भी विदेशी सर्वर हैं, कंपनियां हैं, वो उसी के देश में मतलब स्टोर करें, ठीक है। ये मुद्दा मतलब चल रहा था, तो इसके बारे में है, ठीक है। इसे इसे ही मतलब डिजिटल अर्थव्यवस्था पर जो ओसाका घोषणा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, ठीक है। तो हमारा ए वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 42, इसमें पेंगोंग तसो झील के बारे में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो यह फर्स्ट है कि यह सिंधु नदी के बेसिन क्षेत्र का एक भाग है और यह लद्दाख हिमालय में स्थित सक्रिय गहरी बंद स्थलबद्ध झील है और यह उच्च लवणता के कारण शीत ऋतु में जमती नहीं जमती है, ठीक है। तो ये गलत है, ये जम जाती है यहाँ पे। तो ये मतलब इसमें लवणता ये मतलब ऊंचाई पे स्थित एक मात्र भारत की जो है, मतलब ये भारत की नहीं मतलब वर्ल्ड की सबसे खारे पानी की ऊंचाई पर सबसे बड़ी झील है, ठीक है। और ये क्या है, यह शीत ऋतु में जम जाती है, तो यहाँ स्टेक स्केटिंग की जाती है, ठीक है। और ये वाला सेकेंड वाला स्टेटमेंट सही है क्योंकि यह लद्दाख हिमालय में स्थित संकरी बंद और स्थल स्थल रुद्ध झील है, ठीक है। और इसका जो बेसिन का क्षेत्र है ये सिंधु नदी का पार्ट है तो नहीं, ये सिंधु नदी का पार्ट नहीं है, ये एल जो देखने को मिलती है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, ठीक है। इसी पे तो ज़्यादा विवाद हुआ था। तो ये आधी लगभग 45% जो है लेक का जो भाग है ये इंडिया में है और 55% ये चाइना में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हमारा सेकेंड स्टेटमेंट इसका केवल सही है और फर्स्ट एंड थर्ड गलत है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 43, तो इसमें नीलगिरी ताहर को उसके प्राकृतिक परिवास में पाने के लिए निम्नलिखित में से कौन से सर्वाधिक संभावित स्थल हो सकते हैं? तो एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान है, किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य है, पेरियार वन्यजीव पेरियार राष्ट्रीय उद्यान है और आस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य है, ठीक है। तो अगर नीलगिरी ताहिर की बात करें तो ये नीलगिरी वाले क्षेत्र में ये जो हमारा केरल और तमिलनाडु का क्षेत्र है, वहाँ पे देखने को मिलता है। तो एराविकुलम जो राष्ट्रीय उद्यान है यहाँ पे ये नीलगिरी ताहिर मिल जाएगा और ये पेरियार राष्ट्रीय उद्यान में मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य तो ये तो लखनऊ में है, सॉरी लखनऊ में नहीं, उत्तर प्रदेश में है, दुधवा नेशनल राष्ट्रीय उद्यान का पार्क है, ठीक है। और ये आस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य ये उत्तराखंड में मिलेगा, यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे जो कस्तूरी मृग होता है, ठीक है, उसके लिए फेमस है, ठीक है। तो हमारा एक और तीन स्टेटमेंट इसका सही है, दो और चार गलत है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, इसमें मालाबार सिवेट के बारे में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है कि यह भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र के स्थानिक हैं और ये आई यू सी एन की लाल सूची में क्रिटिकली इंडेंजर के रूप में सूचीबद्ध हैं और यह व्यवहार में दिवाचर हैं, ठीक है। तो ये गलत है, ये दिवाचर नहीं निशाचर है, मतलब रात्रिचर है, रात्रि में ये आ, मतलब गमन करते हैं, अपनी जीवन क्रिया पूरी करते हैं। और ये रेड लिस्ट की जो आ, ये जो आई यू सी एन की रेड लिस्ट है उसमें क्रिटिकली इंडेंजर्ड के रूप में है, तो ये तो सही है। और ये पश्चिमी घाट पश्चिमी घाट में पाए जाते हैं, जो ये तुम्हारा कर्नाटक वाला मालाबार वाला जो क्षेत्र है, ठीक है, कर्नाटक केरल वाला क्षेत्र, ठीक, वहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो ये देखो फर्स्ट एंड थर्ड गलत है, सेकेंड वाला स्टेटमेंट इसका भी सही है, तो हमारा ये आ, जो हमारा बी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। और नीलगिरी ताहिर जो थी ये मतलब इंडेंजर कैटेगरी में रेड लिस्ट है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 45, तो इसमें कहा गया कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के बारे में बताना है, ठीक है। तो यह पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के प्रावधानों के अंतर्गत गठित सांविधिक संगठन है। सेकेंड है कि यह केंद्र सरकार को वायु की गुणवत्ता में सुधार से संबंधित किसी भी मामले पर परामर्श प्रदान कर सकता है। तो देखो सेकेंड स्टेटमेंट तो सही है, ये किसी भी मामले पर परामर्श जो प्रदान कर सकता है वायु की गुणवत्ता के संबंध में, ठीक है। लेकिन ये वाला जो पर्यावरण एक्ट जो पर्यावरण एक्ट उन्नीस सौ छियासी है तो इसके अंतर्गत इसे नहीं बनाया गया है, इसको बनाया गया था जो तुम्हारा एक्ट था वल जो इसका जो एक्ट था पर्यावरण जल प्रदूषण निवारण और नियंत्रण एक्ट जो था उन्नीस सौ चौहत्तर का, ठीक है, इसके अंतर्गत इसे बनाया गया था। और इसके साथ साथ जो वायु प्रदूषण निवारण नियंत्रण एक्ट था उन्नीस सौ इक्यासी का, ठीक है, उन्यासी का, उसके अंतर्गत भी इसको शक्तियाँ प्राप्त हैं। तो ये दो एक्ट के अंतर्गत ये शक्तियाँ प्राप्त करता है, ठीक है। तो हमारा सेकेंड वाला ऑप्शन सही है और फर्स्ट गलत हो गया इसका। नेक्स्ट है हमारा फोर्टी सिक्स, तो इसमें कहा गया है कि समुद्री टीली को जैव विविधता का हॉट स्पॉट माना जाता है, मतलब क्यों माना जाता है। तो फर्स्ट है कि यह उन जीव जंतुओं को आदर्श परिवास प्रदान करते हैं जिन्हें संबद्ध होने और वृद्धि करने के लिए कठोर अधस्थ की आवश्यकता होती है। सेकेंड है कि यह प्लवक संबंधी भोजन की निरंतर आपूर्ति प्रदान करते हैं। थर्ड है कि यह जल की स्थानीयकृत उद्वेलन प्रदान करते हैं, ठीक है।
तो इसमें अगर हम बात करें तो देखो ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि ये जीव जंतु जो होते हैं वो आदर्श परिवास प्रदान करते हैं, ठीक है, जिससे कि संबद्ध जिन्हें संबद्ध होने के लिए वृद्धि करने के लिए कठोर अधस्तर की आवश्यकता होती है और यह प्लवक संबंधी भोजन की निरंतर आपूर्ति प्रदान करते हैं और जल का स्थानिक जो उद्वेलन है ये ये मतलब उन्हीं के द्वारा होता है, जिससे वो मतलब अपने पोषक तत्वों को प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा फोर्टी सेवन, तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो जो ब्लू कार्बन पहल है इसके बारे में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो यह अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन की एक पहल है, इसका उद्देश्य तटीय और समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र की पुनर्स्थापना और साधारणीय उपयोग के माध्यम से जलवायु परिवर्तन का शमन करना यानी मिटिगेशन करना है, ठीक है, कम करना है इसको, ठीक है। तो ये सेकेंड वाला स्टेटमेंट तो सही है, लेकिन फर्स्ट वाला जो स्टेटमेंट है तो ये समुद्री संगठन के द्वारा नहीं किया जा रहा है, ये हमारा गलत स्टेटमेंट है। ये आपको देखने को मिलेगा कन्वन कंजर्वेशन इंटरनेशनल के द्वारा, आईयूसीएन और जो यूनेस्को है और जो तुम्हारा इंटरगवर्नमेंटल ओशियन कमीशन है, ठीक है, इसके द्वारा इसको इस्टेब्लिश किया जा रहा है, इसके द्वारा इसको ये मतलब पहल शुरू की गई है। तो हमारा सेकेंड वाला स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट वाला हमारा गलत है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फोर्टी एट क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि रामसर अभिसमय में निम्नलिखित में से किन श्रेणियों की आर्द्र भूमियाँ सम्मिलित है। तो अंतर्देशीय आर्द्र भूमियाँ है, मानव निर्मित आर्द्र भूमियाँ है, समुद्री आर्द्र भूमियाँ है, ठीक है। तो इनमें तीनों की तीनों ये आर्द्र भूमियाँ शामिल होती हैं, ठीक है। तो हमारा डी वाला ऑप्शन सही है। और देखो ये आर्द्र भूमि का जो है मतलब जो वेटलैंड है, इनका क्यों ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, क्योंकि अभी इनके छः साइट्स बढ़ाए गए हैं। इंडिया में जो छः या सात साइट बढ़ाए गए हैं, सैंतीस थे शायद और अभी बयालीस हो गए हैं, तो इसीलिए ये अभी की मीटिंग हुई थी तो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थी, तो इससे क्वेश्चन ज़रूर बनेगा, कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर बनेगा, इसीलिए क्वेश्चन बन रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा पौधे के निम्नलिखित भागों में कौन से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्रिया में भाग लेते हैं, ठीक है। तो तना है, पत्ती है, जड़ है, तो तीनों लेते हैं, तना, पत्ती, जड़, तीनों के तीनों मतलब कोई पौधों कोई पौधों में तने के द्वारा होता है प्रकाश संश्लेषण, किसी में पत्तियों के द्वारा और किसी में जड़ के द्वारा, ठीक है। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, तो हमारा डी वाला ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टी क्वेश्चन, तो आज का लास्ट है हमारा। तो इसमें कहा गया है कि जब यह कहा जाता है कि ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है तो वास्तव में किसका विस्तार हो रहा होता है, ठीक है। तो ग्रहों के आकार का, सेकंड है कि मंदाकिनियों के आकार का, थर्ड है कि मंदाकिनियों के बीच के स्थान का, ठीक है। तो इसमें देखो थर्ड स्टेटमेंट सही है, क्योंकि जब कहा जाता है कि ब्रह्मांड का विस्तार होता है तो जो एक मंदाकिनी से दूसरी मंदाकिनी के बीच का जो स्थान होता है ये बढ़ रहा होता है, मतलब ब्रह्मांड बढ़ रहा होता है, ठीक है।
तो उसी की बात की जा रही है, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट और सेकंड गलत है, लेकिन थर्ड वाला स्टेटमेंट हमारा सही है, तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।